Friends, welcome to our YouTube channel Current Study Centre. Friends, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी दे रहा हूं। फ्रेंड्स, फाइनली UPSSSC जो है उसका PET 2023 का परिणाम घोषित कर दिया गया है। तो फाइनल रिजल्ट जो UPSSSC द्वारा आयोजित किया गया था, UP PET का जिसे कहते हैं प्रीमियर एलिजिबिलिटी टेस्ट, उस 2023 का रिजल्ट जारी कर दिया गया है आज के ही डेट में। देखिए 29 जनवरी 2024 देख सकते हैं डेट आप लोग। आज के डेट में पूरा उसका फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया गया है सभी बच्चों का। तो आप लोग सभी बच्चे अपना रिजल्ट देख सकते हैं। और इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट डिटेल्स बताऊंगा। इस PDF के रिकॉर्डिंग जो नोटिस दिया गया है UPSSSC आयोग की तरफ से, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से, उसका नोटिस के बारे में पढ़ के बता रहा हूँ। कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जिनका कुछ प्रॉब्लम के कारण प्रोविजनली रिजल्ट दिया गया है, या कुछ ऐसे हैं जिनका रिजल्ट ही कैंसिल कर दिया गया है कुछ गलत प्रॉब्लम के कारण से। तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं आप लोगों को बता दूं, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जो कि है, यहाँ पर पूरा देख सकते हैं, बीकप भवन तृतीय तल गोमती नगर लखनऊ, ये आयोग की जो कि हेड क्वार्टर है वहाँ का। देखिए 5 अक्टूबर कंप्यूटर अनुभाग 12 इतना का जो कि इनका नंबर है। उसके बाद से दिनांक 29 जनवरी 2024 देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे आज के ही डेट में नोटिस पब्लिश किया गया है। आयोग के विज्ञापन संख्या 07 परीक्षा 2023 प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी कि प्रीमियर ईयर एलिजिबिलिटी टेस्ट 2023 की लिखित परीक्षा दिनांक 28/10/2023 और 29/10/2023 को दो पालियों में आयोजित की गई थी। यानी कि आप लोग को 2 दिन परीक्षा चला था, जो कि 28 और 29 तारीख को, या 28 तारीख को 2 शिफ्ट में हुआ था और 29 तारीख को 2 शिफ्ट में, टोटल 4 शिफ्ट में हुआ था परीक्षा, आप लोगों को बताई है। तो आयोग के माननीय आयोग की बैठक दिनांक 29 जनवरी यानी आज के ही में बैठक हुई है। उक्त लिखित परीक्षा के संबंध में अभ्यर्थियों का स्कोर का जो कि स्कोर को प्रकाशित करते हुए अनुमोदन प्रदान किया गया है। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले अभ्यर्थियों का स्कोर परिणाम परीक्षा पर जो कि परीक्षा परिणाम आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किए जाने की तिथि से 1 वर्ष तक मान्य रहेगा। यानी कि आज आप लोग का पब्लिश किया गया है जो कि रिजल्ट 29 जनवरी को। अब ये आज से लेकर के आप लोग का अगले 1 साल तक ये स्कोर कार्ड वैलिड रहेगा। और आप लोग इसका जो भी गवर्नमेंट वैकेंसीज आएंगी यूपी में अब, तो आप लोग ये 1 साल जो कि नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग दिया रहेगा, 2023 का सर्टिफिकेट लगाया या फिर 2022 का जो भी था, तो ये 2023 के रिकॉर्डिंग जो भी आएगा अकॉर्डिंग उससे आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और आज के डेट से ये 1 साल तक, अगले 1 साल तक वैलिड रहेगा आपका ये सर्टिफिकेट। मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें कुछ बच्चों को जो है जिनका कुछ प्रॉब्लम के कारण से उनका रिजल्ट कैंसिल कर दिया गया है। अब देखिए क्या किया गया है उन सब मैं बता दे रहा हूँ कितने ऐसे बच्चे हैं। देखिए, सूच्य है कि आयोग द्वारा दिए गए निर्देशों के उपरांत भी 31 विद्यार्थियों द्वारा अपनी OMR sheet में देखिए प्रश्न पुस्तक क्रमांक अंकित नहीं किया गया है। देखिए कुछ कुछ ऐसे बच्चे पाए गए हैं जो OMR sheet जो होता है उनका ना, उस पर अपना प्रश्न पत्र जो कि प्रश्न पत्र का नंबर था वो क्रमांक था वो अंकित ही नहीं किए OMR sheet पे, अथवा त्रुटिपूर्ण अंकित किए या फिर कुछ है तो कुछ गलत ही अंकित कर दिए। उक्त 31 अभ्यर्थियों का अभियान जो कि अभ्यर्थ निरस्त करते हुए उनके स्कोर कार्ड में परीक्षा परिणाम की स्थिति कैंसिल अंकित की गई है। तो ऐसे 31 बच्चे हैं जिनका रिजल्ट कैंसिल दिखाएगा, ठीक है, कैंसिल दिखाएगा। और क्यों दिखाएगा वो कारण बता दिया गया, क्योंकि उन्होंने अपना प्रश्न पुस्तक क्रमांक OMR sheet पर डाला ही नहीं सही है, ठीक है, और डाले भी तो गलत डाले, नहीं तो नहीं डाले हैं कोई 31 विद्यार्थी, तो उनका रिजल्ट फाइनल कैंसिल कर दिया गया है। उसके बाद से सूची है कि 890 विद्यार्थियों को केंद्र अधीक्षकों द्वारा लिखित परीक्षा हेतु औपबंधिक प्रवेश दिया गया है। उनके स्कोर कार्ड में परीक्षा परिणाम की स्थिति तदनुसार प्रोविजनल अंकित करते हुए उनका परीक्षा परिणाम स्कोर प्रकाशित किया जा रहा है। और कुछ ऐसे विद्यार्थी हैं जो कि 890 विद्यार्थियों केंद्र अधीक्षकों द्वारा लिखित परीक्षा हेतु औपबंधिक प्रवेश दिए गए हैं। तो ऐसे भी विद्यार्थी हैं कुछ जो उनका औपबंधिक प्रवेश मिले थे और 890 विद्यार्थियों का इनका रिजल्ट प्रोविजनली दिखाएगा, ठीक है। और उसके बाद से आगे बताया गया है, सूची है कि 6 विद्यार्थियों का परिणाम जांच के अधीन प्रकाशित किया जा रहा है। ऐसे विद्यार्थियों के स्कोर कार्ड में परीक्षा परिणाम की स्थिति तदनुसार अंडर इन्वेस्टिगेशन अंकित की गई है। तो 6 विद्यार्थी ऐसे भी हैं जिनका रिजल्ट अंडर इन्वेस्टिगेशन में है अभी, ठीक है। सूची है कि 75 अभ्यर्थी लिखित परीक्षा के दौरान अनुचित साधनों का प्रयोग करते हुए पाए गए हैं। ऐसे अभ्यर्थियों के स्कोर कार्ड में परीक्षा परिणाम की स्थिति अनफायर मीन्स अंकित करते हुए आयोग द्वारा निर्धारित प्रतिक्रिया अनुसार संबंधित अभ्यर्थी का अभ्यर्थना निरस्त कर दिया गया। तो देखिए ऐसे कुछ अभ्यर्थी पाए गए हैं जो कितने बच्चे हैं, तो टोटल 75 बच्चे ऐसे हैं ना जिन्होंने कुछ गलत चीज़ का जो कि UPSSSC के अकॉर्डिंग बैन है वो चीज़, उसका उन लोगों ने प्रयोग करके और एग्जाम में यूज़ किए हैं, जिसके कारण से उनका रिजल्ट ही पूरा तरह से कैंडिडेचर ही रद्द कर दिया गया है। देखिए यहाँ पे बताया गया है साफ साफ, निरस्त कर अभ्यर्थी कैंडिडेटर ही रद्द कर दिया गया है ऐसे अभ्यर्थियों का, तो इनका रिजल्ट ही नहीं दिखाएगा, शो करेगा, क्योंकि उन बैन चीज़ को इन्होंने कुछ यूज़ में लाया है। और तदनुसार प्रश्नगत विज्ञापन से संबंधित समस्त अभ्यर्थियों को एक द्वारा सूचित किया जाता है कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी कि प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट 2023 की लिखित परीक्षा का परिणाम स्कोर कार्ड आयोग की वेबसाइट UPSSSC यानी upsssc.gov.in पे जाके आप लोग अपना रिजल्ट देख सकते हैं। और उस वेबसाइट का रिजल्ट का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ पे मैं लिंक प्रोवाइड करा दे दूंगा। और इस PDF जो कि नोटिस आया इसका PDF file आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। और देखिए आगे क्या बताया गया है, संबंधित अभ्यर्थियों के आयोग की वेबसाइट पर home page result section link जाकर वंचित जो कि अंकित करते हुए अपना परिणाम स्कोर कार्ड देख सकते हैं। वही बताया गया है, लिंक जाकर आप लोग देख सकते हैं। और आप लोग डायरेक्टली लिंक पाने के लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे मैं लिंक प्रोवाइड करा दूँ रहा हूँ, तो जाकर वहाँ से क्लिक करके एक बार में और डायरेक्ट आप लोग वेबसाइट पर रिडायरेक्ट कर दिए जाएंगे और वहाँ से अपना इनरोलमेंट नंबर जो भी है कुछ डाल के अपना डेट ऑफ बर्थ और अपना रिजल्ट देख सकते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आप लोग को बता दूं, इस चैनल पे मैं डेली कुछ ना कुछ वीडियो रिलेटेड गवर्नमेंट से इंफॉर्मेशन या फिर रेलवे से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन सारा कुछ प्रोवाइड कराया करता हूं। तो आप लोग को अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक किया कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब किया कीजिए और ऐसे ही नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.